किया है आध़ बच्चों हम वीड रीज करेंगे और बड़ा ही इंपोर्टन वीड़िच्ट है कई भारा जाता है कंडिशन फोर वीड़ स्टों ब्रीज इस बैलेंस जो ब्रीज है वो बैलेंस होता है ठीक है या स्पीजिट आधे और डियाव द प्रिंसिपल आफ वीड किर् वेड श्टॉन ब्रीज वेड शॉन ब्रीज क्या है बच्चो एक ब्रीज है एलेक्ट्रिकली अर्इंजमेंट कर युक्ती है विच फोर्म दा बेशिस अफ इंस्टुमेंट यूज तो डिटर्माइन अन अनन रिजिस्टेंस वे किसी भी अनन रिजिस्टेंस को निकालने के लिए ठीक है यह याद रखना आपने तू डिटर्माइन अनन रिजिस्टेंस अनन रिजिस्टेंस निकालने के लिए अम विट्स टॉन प्रीज का यूज़े करते हैं ठीक है तो इसमें देखें बच्चो क्या है हमारे पास यह हमारा इस त के डाइग्राम है इसमें हमारे पास है फोर रेजिस्टर है पी क्यों और एस और यह इस तरह मतलब के कमबाइन है बच्चो एक सेल के साथ है ठीक है तो यह एम एप है यहां पर तो एक ही सिर्किट आप पहले संजें घीक है और इसके बीच बेंच यहां से हम चलते हैं यहां से जो करेगा और यह डिरेक्शन है इसकी ठीक वापस यहां तो इसमें क्या है रचू देखिए यहां से हम चलते हैं यहां से जो करेंट की वैल्यू है अगर हम इस यह रेजिस्टेंस है हमारा अगर इस रेजिस्टेंस के थूरू अगर हम करेंट की वैल्यू आईवन मान लेते हैं तो यहां पर करेंट की वैल्यू हमारी आई माइनस आईवन होगी ठीक है यहां आईवन अ तो हम वोकर यहां पर आएगा अगर फिर यहां पर देखें और यहां से यहां देखें गिलवनमेटर के थूर अगर करण्ट लेंगे हम उसको लेंगे आईजी गिलवनमेटर के थूर कितना करण्ट होगा आईजी और इस तरफ करण्ट कितना आएगा पिछे से करण्ट कितना रहा बच्चो आई बना रहा और उसमें से आई जी निकल गया तो यहां क्यों के अक्रोस कितना करेंट फ्लो करेगा आई बन माइनस आई जी अब यहां देखें यह इदर से आई जी करेंट फ्लो रहा और यहां से आई माइनस आई बना रहा तो यहां पर क्या हो चाहिए इसक प्लस में होंगे तो यह कितना होगा आई माइनस आई बन प्लस आई जी यह करेंट हमारा एस के थुरू जो एस रेजिस्टेंस ठीक है तो आप देखिए इसको करते हैं पहले हम अपलाई करेंगे बच्चों यहां पर किर्चफ सेकिंड लाफ ठीक है सेकिंड लाफ तो सबसे पहले हम लूप लेगे बच्चों यह अगर हम लूप लेते हैं ए बी डी ए तो ए बी डी ए अगर हम लूप लेते हैं तो यहां से हमारे देखिए Change In जो Potential हमारा वो जिया होगा 0 के एकूल आएगा ना तो यहाँ प Lazio कितना है i1p है Potential का मतलब क्या होता है Product of the Resistance और नुआ है तो यहाँ पर Current की Value i1 रेजिस्टेंश कितना है phi है अब इस तुरफ जाएगे देखो Current की Direction सेम है उसे डिरेक्षिन में तो हमार एक प्लस की वंगे अभी इस डिरेक्षिन पर जा जा रहा है तो यह भी यह ब हमारा क्या आएगा यह भी प्लस में आएगा अब इस तरफ जा रहे हैं ए पूंस आ रहे हैं A laissez a.b.t offer गए b.sb.to की कि तरफ जाएंगे तो जब दी से एक की तरफ जाएंगे तो हमारी क्या लेंगे यहाँ माइनस लेंगे तो आई माइनस आई वन और इन्टू आर और यह और यह रखे आजगा घिक तो अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखिया बच्चो तो डिस्क्रिप्सर में मैं इसका लिंक दूँगा तो आप बच्चो इसको जाकर जुरूर देखें फर्स्ट लाग को ये सेकंड लाग को किर्च आफ के ठीक है असान नहीं हो जेगी आपको वीट स्टान परी समझने में और बच् अब हम सबस्क्राइब जूरूर करें देखिये अब हम सेकंड लोप लेते हैं ठीक है सेकंड लोप क्या है हमारा एन बी सी डी ठीक है तो पहले हमने यह लिया था लूप एब एब नहीं तो यहां से अगर हम चले बच्चो बी से सी पर गए हैं तो यहां पर करनेट की 1-ig into resistance कितना क्यों फिर यह देखो अब हम इस तरफ चल रहे हैं तो करन्ट की डिरेक्शन अप अपोजिक है तो हम माइनस लेंगे तो i-1 प्लस आई जी और into resistance कितना है एस अब यहां जाएंगे यह भी करन्ट की डिरेक्शन अपोजिक है तो यह कितना होगा तो इसके बाद हम देखिए इनको सोलो करेंगे दोने एक्वेस्ट को उससे पहले हम हमारी यह कंडीशन है बच्चो अगर हम देखिए इस सरकेट को इस तरह अरज़स्ट करें हम जो और की वैल्यू है जैसे resistance है अगर हम उसको इस तरह अरज़स्ट करें कि हमारा जो बी पॉयट है और हमारा डी पॉयट है वो सेम पुटेंशल ठीक है समें आज है डी एंडंड दी पॉयट और at same potential मैंने पहले बताया था same potential same potential पर आगरोंगे यह दुन पॉइंट है ठीक है तो यह जो बीच में current कितना flow कर रहा है आईजी current तो यह current flow नहीं करेगा यह क्यों हो जेगा 0 के एक क्यों हो जेगा क्यों क्यों कि current flow करता है higher potential to lower potential ठीक है तो जब यहाँ potential ही परबर है तो यह हमारा इसको wire को लगाने का कोई फाइदा नहीं है समझ रहे हैं यह useless हो जाती है क्योंकि आईजी की current की value क्यों है 0 अब यही current की value हम क्या रखेंगे first equation और second equation में रखेंगे बच्चों तो अगर हम पहली equation में रखते हैं तो हमारा क्या जगा आई बन पी यह अमरा सारा 0 गया तो माइनस आई माइनस आई बन और आर इक्वल टू जीरो मतलब यहां से equation अमारी क्या जगी आई बन पी इस इक्वल तो आई माइनस आई बन ठीक है यह आगे हमारी third equation ठीक है बच्चो उसके बाद अगी यहां रखेंगे देखिए second equation में आई जी यह जीरो जाएं तो आई बन क्या हुआ गया हमारा तो आई बन क्या हूँ यहां पर आई जी यह जीरो गया तो यह value क्या जेगे हमारी आई माइनस आई बन इन्टू एस इस इक्वल टू यह भी हमारा जीरो जीड़ो जीड़ो है तो यहां से एक और equation आई गे हमारी I1 Q is equal to I-I1 S is equal to 0 तो आई बच्चो तो आब हम क्या करेंगे इनको हम divide करेंगे ठीक है तो हम यहां कर लखते हैं देखिये divide वाइड दिवाइडिंग एक्वेशं ओर है है हुआ हम उतिक है तो पर और यह भी तुर सिर्फट यह पर इसके बटे में यह भर में और क्या करेंगाव और किया करेंगा और कि यहां और अपने नोटस हैं बच्चो साथ अपने आप ही बनाए करूँ ठीक है क्योंकि खुद कि अगर आप नोटस बनाते हैं तो आपारा जो इसी हो जाता है कोई भी क्वेश्चन को लर्न करना ठीक है आई वन से आई वन कैंसे लोगा बच्चो तो यह कितना गया मारा पी और क्य यह दोनों क्या होंगे एक दूसरे के एक को लोग है समझे रहे हैं नहीं तो यह था बच्चो वेड़ स्टोन ब्रेजर और बड़ा ही इंपोर्ट